हेलो नमस्ते, आप सबका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो आज सीखने वाले हैं mean deviation and its coefficient about discrete series. हम लोग सीखेंगे आज Mean Deviation कैसे निकालेंगे और इसका coefficient कैसे निकालेंगे, वो भी discrete series का, वो भी Mean से। यहाँ पे देख सकते हैं जो क्वेश्चन है, find the mean deviation and its coefficient about the mean. हम लोग को Mean Deviation निकालना है एंड इट्स coefficient निकालना है अबाउट द Mean. तो ये पूरा कंसेप्ट आज एक ही वीडियो में सिखा दूंगा, तो वीडियो अंत तक देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पे एक ही वीडियो में सारा कंसेप्ट क्लियर सिखा दिया जाता है। चलिए इसका सॉल्यूशन करते हैं। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, इसका टेबल बना लेंगे। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है, find the mean deviation and its coefficient about the mean. तो आपके एग्जाम में आता होगा find the mean deviation and its coefficient about the mean या आएगा या अबाउट द मीडियन आएगा। तो आज का ये जो वीडियो है अबाउट द Mean का है। तो यहाँ पे जो टेबल है आपको इस तरह का टेबल देगा, तो आप लोग समझ लेना ये discrete series का टेबल है, ठीक है। तो discrete series का एक हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे पूछा हुआ है about the mean, find the mean deviation and its coefficient about the mean. तो हम लोग को पहले हम लोग को क्या फाइंड आउट करना होगा, Mean फाइंड आउट करना होगा, ठीक है। अगर यहाँ पे find the mean deviation and its coefficient about the median होगा तो हम लोग पहले क्या फाइंड आउट करेंगे, मीडियन फाइंड आउट करेंगे। उसका वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा। तो ये पहला वीडियो है, तो ये पहले हम लोग कर लेते हैं। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, टेबल बना लेंगे इस तरह से एक्स एफ एफ एक्स का, क्योंकि हम लोग को पता है Mean निकालने के लिए हमको एक्स चाहिए, एफ चाहिए, एफ एक्स चाहिए, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके चाहिए। तो ये जो टेबल है, इस प्रकार का टेबल हम लोग देखते हैं तो समझ जाएंगे कि ये discrete series है। तो जो वैल्यू है यहाँ पे एक्स की वैल्यू है three five seven nine eleven thirteen, वो यहाँ पे मैं रख दूंगा three five seven nine eleven thirteen, इस तरह से हम लोग यहाँ पे रख देंगे। यहाँ पे आपका कुछ भी डेटा हो सकता है एक्स में, जो डेटा आपके एग्जाम में होगा वही डेटा यहाँ पे रखते। और एफ की जो वैल्यू है यहाँ पे फ्रीक्वेंसी जिसको कहा जाता है वो भी हम लोग यहाँ पे प्लेस कर देंगे। यहाँ पे सिक्स है, six eight fifteen twenty five eight and four है, तो हम लोग वही लिख दूंगा इस तरह से। इस तरह से हम लोग का जो एग्ज़ाम में आया होगा क्वेश्चन, इस तरह से हम लोग फिलअप कर देंगे। उसके बाद हम लोग Mean निकाल लेंगे। Mean निकालने के लिए हमको एफ एक्स चाहिए, इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री इंटू सिक्स करेंगे तो एटीन हो जाएगा। फिर इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोग का एट फाइव जा फोर्टी हो जाएगा। फिर इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो वन जीरो फाइव हो जाएगा। फिर इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा, कितना हो जाएगा। आप लोग को कैलकुलेटर है तो कैलकुलेटर से भी कर सकते हैं, अगर कैलकुलेटर नहीं है तो आप लोग अपने दिमाग से कर ले। ट्वेंटी फाइव इंटू नाइन करेंगे तो टू ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। इलेवन इंटू एट करेंगे तो एटी एट हो जाएगा। थर्टीन इंटू फोर करेंगे तो फिफ्टी टू हो जाएगा। इस तरह से आप लोग कर लेना। उसके बाद हम लोग समेशन निकाल लेंगे, summation F X. Summation F X का मतलब है इन सारे अंकों को जोड़ लेंगे। Eighteen plus forty plus one zero five plus two twenty five plus eighty two eighty eight plus fifty two, इन सारे अंकों को जब जोड़ेंगे तो हम लोग को आ जाएगा फाइव ट्वेंटी एट। आप लोग कैलकुलेटर करके देख लेंगे। उसी तरह से एन की वैल्यू निकाल लेंगे। एन की वैल्यू किस तरह से आती है, ये सारे अंकों को जोड़ लेंगे। Six plus eight plus fifteen plus twenty five plus eight plus four, सारे को जोड़ लेंगे तो हम लोग का आ जाएगा सिक्सटी सिक्स। इस तरह से हम लोग निकाल लेंगे। इतना निकालने के बाद हम लोग मीन निकाल लेंगे पहले, जिसको एक्स बार बोला जाता है मीन को, ठीक है, मीन को एक्स बार बोला जाता है। फार्मूला क्या होता है मीन का, summation F X by N. Summation F X कितना है हमारा फाइव ट्वेंटी एट, एन हमारा सिक्सटी सिक्स है। अगर फाइव ट्वेंटी एट को सिक्सटी सिक्स से डिवाइड करेंगे तो चलिए कैलकुलेटर यूज़ कर लेता हूँ। फाइव ट्वेंटी एट को सिक्सटी सिक्स से डिवाइड करेंगे तो हमारा जो वैल्यू आएगा वो एट आ जाएगा इस तरह से। तो यहाँ पे मैं एट लिख देता हूँ, ठीक है। इतना करने के बाद हम लोग को एक टेबल बनाना होता है। क्या टेबल बनाएंगे, एक्स माइनस एक्स बार, ठीक है, मॉडुलस देंगे, इसका साइन का अर्थ है मॉडुलस, ठीक है। एक्स हमारा थ्री है, एक्स बार हमारा एट है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो थ्री माइनस एट करेंगे तो माइनस फाइव होगा, तो मैं यहाँ पे प्लस फाइव लिख दूंगा। इस मॉडुलस का मतलब क्या होता है, अगर माइनस में भी आएगा आंसर तो यहाँ पे प्लस ही लिखना पड़ता है। थ्री माइनस एट करूँगा तो माइनस फाइव आ जाएगा, तो यहाँ पे फाइव लिख दूंगा। फाइव माइनस एट करूँगा तो माइनस थ्री होगा, तो यहाँ पे प्लस थ्री कर दूंगा। सेवन माइनस एट करूँगा तो माइनस वन होगा, तो वन लिख दूंगा। नाइन माइनस एट करूँगा तो वन हो जाएगा, तो वन ही लिखूंगा। इलेवन माइनस एट करूँगा तो थ्री हो जाएगा, तो यहाँ पे थ्री लिख दूंगा। थर्टीन माइनस एट करूँगा तो यहाँ पे फाइव हो जाएगा, ठीक है। आपको ध्यान में रखना होता है मॉडुलस का मतलब क्या होता है, अगर माइनस है तो उसको भी प्लस में लिखेंगे, प्लस है तो उसको भी प्लस में लिखेंगे। इतना करने के बाद एक और टेबल बनाना होता है F X minus X bar का, इसको इससे मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है। तो वही लिख लूँगा मैं यहाँ पे F modulus X minus X bar. तो यहाँ पे कितना वैल्यू आया हुआ है सिक्स, यहाँ पे कितना है फाइव, सिक्स इंटू फाइव करेंगे तो थर्टी हो जाएगा, मल्टीप्लाई करना है। Eight into three, eight multiply three twenty four हो जाएगा। फिफ्टीन इंटू वन करेंगे तो कितना हो जाएगा फिफ्टीन हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव इंटू वन करेंगे तो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। उसी तरह से एट इंटू थ्री करेंगे तो ट्वेंटी फोर हो जाएगा। फोर इंटू फाइव करेंगे तो ट्वेंटी हो जाएगा। इस तरह से आप लोग कर लेना। आप एग्जाम में गोलो गोलो ये जो सर्कल कर रहा हूँ ये मत करना, ठीक है। मैं आपको समझाने के लिए ये सर्कल मैंने कर दिया। इतना करने के बाद आपको समेशन करना होता है F X minus X bar का।
समेशन का अर्थ क्या होता है, इन सारे अंक को जोड़ देंगे। यहाँ पे thirty plus twenty four plus fifteen plus twenty five plus twenty four plus twenty करेंगे तो हम लोग का जो वैल्यू आएगा वो आ जाएगा वन थर्टी एट, इतना आ जाएगा। इतना कर लेंगे तो सारा काम हम लोग का लगभग कंप्लीट हो चुका है। बस आपको ये टेबल याद रखना है, ठीक है, mean deviation and its coefficient for discrete series के लिए, ठीक है। इतना करने के बाद हम लोग फार्मूला यहाँ पे यूज करने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं निकाल लेता हूँ mean deviation, mean deviation about mean, about को फ्रॉम मीन भी बोला जाता है। Mean deviation about मीन लिखे या mean deviation about from mean लिखे, कोई बात नहीं है। Mean deviation का फार्मूला होता है जो ये है वही हो गया फार्मूला हमारा, summation F x minus x bar divide by N. अब इसका जो है summation x minus x bar by N बोले तो ये वन थर्टी एट है, वन थर्टी एट डिवाइड बाई, ठीक है, यहाँ पे आप लोग को देख सकते हैं वन थर्टी एट है डिवाइड बाई एन कितना है हमारा यहाँ से सिक्सटी सिक्स है। वन थर्टी एट डिवाइड सिक्सटी सिक्स करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा टू पॉइंट जीरो नाइन आ जाएगा। ये हमारा Mean Deviation अबाउट मीन हो चुका है। यहाँ पे हम लोग क्या निकाल चुके हैं, Mean Deviation अबाउट मीन हमारा कितना आ चुका है टू पॉइंट जीरो नाइन। इस तरह से हम लोग निकाल लेंगे। अब हमको coefficient भी निकालना था, तो coefficient के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे मैं mean deviation, coefficient of mean deviation लिख लेता हूँ। चलिए यहाँ पे मैं अच्छी तरह से लिख लेता हूँ, coefficient of mean deviation, ठीक है। So coefficient of mean deviation is equal to mean deviation about mean हो गया formula, mean deviation about mean divide by, यहाँ पे फार्मूला होता है मीन एक्स बार, ठीक है। तो Mean Deviation अबाउट मीन जो है हम लोग का कितना आया हुआ था, आप लोग को यहाँ पे देख सकते हैं। Mean Deviation अबाउट मीन हम लोग का कितना आया था, यहाँ पे देख सकते हैं टू पॉइंट जीरो नाइन आया हुआ था। तो मैं यहाँ पे Mean Deviation अबाउट मीन में टू पॉइंट जीरो नाइन लिख लेता हूँ। मीन बोले तो कितना आया था हम लोग का, चलिए यहाँ से आपको दिखा दूँ। मीन जो आया था हमारा एट आया था, तो एट से हम लोग डिवाइड कर देंगे। टू पॉइंट जीरो नाइन को एट से डिवाइड करेंगे तो zero two zero point two six आ जाएगा आंसर, ठीक है। ये हमारा coefficient of mean deviation हो गया। इतना कर लेंगे तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा। आई होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ गए होंगे full concept. तो अगर आपको एग्जाम में Mean Deviation अबाउट मीन आएगा एंड इट्स coefficient आएगा तो आप लोग इस तरह से कर लेना इस डेटा का, ठीक है। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बाय बाय। और एक बात और बता दूं, find the mean deviation and its coefficient about the median, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख लीजिएगा। ये इंडिवि-, ये आपका discrete series का है, अगर आपको इंडिविजुअल सीरीज़ का चाहिए वो भी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। आपको Mean Deviation का प्लेलिस्ट ही है हमारे चैनल पे, तो वहाँ से आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो आई होप आप लोग को अच्छा लगा होगा वीडियो, अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।